राम राम, जय माँ भारती, जय छत्तीसगढ़। आप सभी का मेरे YouTube चैनल Sach Se Sakshatkar Murari Mishra में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। आप सबसे मेरा लगातार विनती और प्रार्थना रहती है कि आप सब मेरे इस चैनल को सहयोग और समर्थन देते रहिएगा। और अगर आपको मेरा विश्लेषण और आकलन, राजनीतिक विश्लेषण और आकलन सही लगता हो, अच्छा लगता हो, तो आप ज़रूर इसको सेंड, फॉरवर्ड और लाइक करते रहिएगा। आज छत्तीसगढ़ की ही राजधानी और सबसे महत्वपूर्ण सीट रायपुर लोकसभा का आकलन और विश्लेषण करने का प्रयास करते हैं। देखिए, उन्नीस सौ अंठानवे के पहले ये congress का एक प्रकार के गढ़ हुआ करता था, क्योंकि शुक्ल बंधुओं का प्रभाव सिर्फ छत्तीसगढ़ ही नहीं पूरे मध्य प्रदेश पे और हिंदुस्तान पे जबरदस्त था। उन्नीस सौ तिरानवे के लोकसभा में स्वर्गीय शहीद विद्या भैया बहुत कम वोट से रमेश बैस जी को चुनाव हराए। कारण इसका यह था कि विद्या भैया छः सात बार आठ बार महासमुंद से सांसद रहे, छह बार, बाकी दो तीन बार रायपुर से। उनको अचानक महासमुंद से रायपुर शिफ्ट किया गया और विद्या भैया के बारे में सब जानते हैं, पुराने लोग अच्छे से जानते हैं, आ, वो विकास करने वाले और अपने लोगों पे भरोसा करने वाले थे। उनकी धीरे धीरे दूरियां आम जनता से बढ़ती गई और उन्नीस सौ तिरानवे के लोकसभा में वो मात्र 945 वोट या 900 वोट से चुनाव जीत पाए, लेकिन नरसिम्हा राव जी के मंत्रिमंडल में नंबर टू बने। एक प्रकार से उनको प्रधानमंत्री की छाया के रूप में देखा गया और जल संसाधन मंत्री, संसदीय मंत्री के तौर पे उन्होंने जबरदस्त काम किया। फिर आपको याद होगा हवाला कांड आया, हवाला कांड में उनको इस्तीफा देना पड़ा। उसके बाद जो उन्नीस सौ अंठानवे से चुनाव हुए, रमेश बैस जी इस लोकसभा को जीतते चले आए। अटल जी का आशीर्वाद था, अटल जी का लहर था। अंठानवे, निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ और दो हज़ार चौदह तक रमेश बैस जी पहले dhanendra sahu जी को बहुत कम वोट से चालीस हज़ार से हराए उन्नीस सौ अंठानवे में। फिर आपका रमेश बैस जी को दो हज़ार नौ में सत्तावन हजार वोट से हराए, चार में श्यामाचरण शुक्ल जी को हराए, दो हज़ार चौदह में सत्यनारायण शर्मा जी को पौने दो लाख वोट से हराए और पिछला चुनाव सुनील सोनी जी, जो भारतीय जनता पार्टी का सांसद, संसदीय के इतिहास में, देखिए रायपुर में वो मेयर थे लेकिन बहुत लो प्रोफाइल रहते हैं, वो साढ़े तीन लाख मतों से तत्कालीन मेयर, उस समय प्रमोद दुबे जी मेयर थे रायपुर के और congress की सत्ता थी, साढ़े तीन लाख वोट से चुनाव प्रमोद दुबे जी हारते हैं और सुनील सोनी जी सांसद बनते हैं। जबरदस्त मोदी लहर था, लोग सुनील सोनी जी को जानते नहीं थे कि सुनील सोनी कौन है, जबकि दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव में सत्तर हजार वोटों की लीड थी, देखिए आप congress को, और दो सीट छोड़ दीजिए आप, नौ सीट है। देखिए दुर्ग और रायपुर में नौ नौ विधानसभा है लोकसभा में, रायपुर दक्षिण और भाटापारा, ये दो सीटों को आप छोड़ दीजिए, बाकी सात सीटों पे congress के विधायक थे। उसके बाद भी साढ़े तीन लाख वोटों से भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतती है और सुनील सोनी जी सांसद बनते हैं। भाटापारा में देखिए आप, भाटापारा की एक बात बता रहा हूं, मोदी जी की एक सभा हुई रायपुर लोकसभा में 2019 में, मोदी जी की सिर्फ एक सभा हुई भाटापारा में। सभा होने के बाद bjp के एमएलए थे शिवरतन शर्मा जी, उसके बाद बराबर हो गया। देखिए आप, साढ़े तीन लाख से bjp के सांसद चुनाव जीतते हैं, लेकिन भाटापारा में मोदी की सभा के बाद भी बराबर हो जाता है चुनाव लोकसभा में। आप समझ सकते हैं कि भाटापारा की क्या तासीर है। अब यहाँ पे छत्तीसगढ़ के एक धाकड़ नेता brijmohan agrawal जी bjp के प्रत्याशी हैं। माना यह जाता है कि छत्तीसगढ़ की राजनीति से लोगों के चर्चा का केंद्र है कि छत्तीसगढ़ की राजनीति से उनको अलग करने के लिए बड़ा प्लानिंग करके इनको लोकसभा लड़ा जा रहा है, जबकि ये कई विभाग के मंत्री हैं, लगातार चुनाव जीत रहे हैं, उन्नीस सौ नब्बे से चुनाव जीत रहे हैं। सुंदरलाल पटवा जी सीएम थे तो भी ये मंत्री थे, विकास का झंडा गाड़े, लेकिन अपने कद और काठी को, मैं ईमानदारी से बताऊंगा, अपने कद और काठी को ये एक छत्तीसगढ़ स्तर का नेता नहीं बना पाए। इसका आकलन वो स्वयं करेंगे कि वो छत्तीसगढ़ स्तर के नेता अपने आप को क्यों नहीं बना पाए, क्यों जनता के विषय में, जबकि आठ आठ बार के एमएलए, इनको तो मुख्यमंत्री का प्रबल दावेदार होना था, लेकिन इनका कहीं ना नाम चलता है, ना सर्वे में नाम आता है, ना किसी टीवी डिबेट में लोग इनका सीएम के रूप में नाम लेते हैं। ये आकलन ये खुद करेंगे क्योंकि इतने बड़े नेता हैं और इनके सामने कौन लड़ रहा है। विकास उपाध्याय जी जो अभी बहुत बुरी तरह पश्चिम से चुनाव हारे, मेरा आकलन ये था कि सत्तावन हजार से चुनाव हारने वाले, पांच साल मुख्यमंत्री रहने वाले bhupesh baghel जी congress के प्रत्याशी होंगे। लेकिन एक आपको खबर बताता हूं, बड़ा इंटरेस्टिंग खबर है। मेरे को कुछ लोग बताते हैं, साल के सब कुछ नहीं बताते। जब congress की ये मीटिंग हुई और जब ये चर्चा हुआ कि छत्तीसगढ़ राज्य बनने के बाद चार, नौ और चौदह में सबसे कम वोट से कौन चुनाव हारा congress से, क्योंकि चार में श्यामाचरण शुक्ला जी हारे, बहुत बुरी तरह हारे, सवा लाख वोट से। नौ में bhupesh baghel जी हारे सत्तावन हजार वोट से। फिर 2014 में सत्यनारायण शर्मा जी हारे आपका पौने दो लाख वोट से, और 2019 में आपका प्रमोद दुबे जी मेयर रहते हुए साढ़े तीन लाख वोट से हार गए। तो जब congress की मीटिंग हुई सचिन पायलट और रजनी पाटिल जी की उपस्थिति में, तो congress के बड़े बड़े नेता सुझाव ये दिए कि bhupesh baghel जी बहुत बड़े नेता हैं, बड़े लोकप्रिय रहे हैं, ऐसा वो मानते भी हैं, कौन मानता नहीं मानता विषय वो मानते हैं, और अमिट छाप छोड़े, एजाज ढेबर को मेयर बनाए, एक तरफा सबको किनारे करके, तो रायपुर लोकसभा उनको लड़ना चाहिए। तो जब प्रस्ताव आया बड़े बड़े विधायकों के द्वारा, नेताओं के द्वारा, तो bhupesh baghel जी क्या बोले आपको मालूम है? बड़ा नाराज हुए या दुखी मन से जो भी बोलिए, तुमन मोला रायपुर काबर लड़ावा था, मोला बनारस भेज दो ना, बनारस लड़ाहू। यह bhupesh baghel जी बोले मीटिंग में, कौन किसके सामने क्या पता करिएगा। तो bhupesh baghel जी, आप जब रायपुर में मेयर आपका है, आप रायपुर राजधानी में बैठकर पूरा राज्य चलाए, मेरे उम्मीद से bhupesh baghel जी को चुनाव लड़ना था, विकास उपाध्याय जी को नहीं लड़ना था। हालांकि वो दमदार नेता है, युवा नेता है, जुझारू है, दमदार है, बहुत मेहनती है, कहीं कोई दो राय नहीं है इसमें, और भयंकर ताकत झोंक रहा है, ये भी बात सही है। लेकिन रायपुर लोकसभा एक प्रकार से bjp का गढ़ बन चुका है। लड़ाई इस बात की है, क्या brijmohan agrawal जी नौ का नौ लोकसभा एक तरफा जीतेंगे? क्या वे साढ़े तीन लाख वोटों से ज्यादा से जीतेंगे, जो आपका तीन लाख अड़तालीस हजार वोट से जो सुनील सोनी जीते? अब बात इसी की है, अगर वो साढ़े तीन लाख वोट से कम से जीते तो यह मान के चलिए ये जीतने के बाद भी brijmohan agrawal के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है, बहुत बड़ा नुकसान है brijmohan agrawal जी के लिए। और मैं मानता हूं कि जैसी चर्चा है छत्तीसगढ़ की राजनीति में भाजपा के अंदर कि शायद rajesh munat जी को मंत्री बनाने के लिए brijmohan agrawal जी को छत्तीसगढ़ के बाहर भेजा जा रहा है। क्या ajay chandrakar जी को मंत्री बनाने के लिए बाहर भेजा जा रहा है? क्या मोतीलाल साहू जी को मंत्री बनाने के लिए भेजा जा रहा है? क्या पुरंदर मिश्रा जी को मंत्री बनाने के लिए भेजा जा रहा है? क्या धर्म कौशिक जी को? लेकिन दो सीट खाली है। मेरे को लगता है कि शायद rajesh munat जी को मंत्री बनाने के लिए brijmohan agrawal को छत्तीसगढ़ की राजनीति से पदोन्नति या अवनति, ये आप डिसाइड करिएगा, छत्तीसगढ़ की राजनीति से बाहर कर कर दिल्ली की राजनीति में भेजा जा रहा है। हालांकि दो हज़ार उन्नीस में brijmohan agrawal जी चाहते थे कि मैं लोकसभा लड़ूं, आपको बता रहा हूं, तो उसका कारण मैं ये समझता हूं कि सरकार थी नहीं और अकेले वो विधायक थे रायपुर से, और उनको ये लगता था कि शायद bhupesh baghel जी कभी हटेंगे नहीं या कम से कम दस साल नहीं हटेंगे और congress की सत्ता बनी रहेगी। शायद ये मेरा आकलन है। देखिए, बेबाक राय मैं बोलता हूं, बेबाक मेरा विशेषण रहता है, बाकी कमेंट्स आप करते हैं, आपके हर कमेंट्स को पढ़ता हूं, आपका गाली का भी स्वागत करता हूं, उसको भी दिल से लगाता हूं, उससे भी कुछ सीखने का प्रयास करता हूं। आप जो मेरे को बधाई देते हैं, जो मेरे भाई मेरे को अच्छा बोलते हैं, उनको भी धन्यवाद देता हूं, और जो मेरी कमियां गिनाते हैं उनको भी मैं धन्यवाद देता हूं। और कई लोग मेरे को बोलते हैं कि मैं भारतीय जनता पार्टी का एजेंट हूं या भारतीय जनता पार्टी का समर्थक हूं। भाई मेरे, मैं दो हज़ार अठारह के विधानसभा में बोला कि congress हार रही है, हारी ना।
अगर नहीं हारती तब मेरे को बोलते हैं कि आप, मैं भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हूं। मैं आपको बोलता हूं कि मोदी जी प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। आप मान के चलिए, आप कितने सीट पे, किस स्टेट पे कितनी सीट आएगी अलग बात है। अगर ये बात नहीं होगा तब मेरे को गाली देना। आप अभी गाली क्यों देते हैं? आप देते हैं, ये आपका अधिकार है, मैं हाथ जोड़ के उसको स्वीकार करता हूं। ये रायपुर का आकलन विश्लेषण आपको कैसा लगा? लड़ाई सिर्फ लीड की है। क्या brijmohan agrawal जी 5 लाख वोट से जीतते हैं, क्या 7 लाख वोट से जीतते हैं? मैं ये सुन रहा हूं कि वो 7 लाख वोट का टारगेट लेके चल रहे हैं। अगर वो 3.5 को भी पार कर गए तो बहुत बड़ी जीत मानी जाएगी, और अगर कम हो गया उनकी राह में सबसे बड़ा रोड़ा मैं आपको बताता हूं, भाटापारा विधानसभा है, बहुत बड़ा रोड़ा, बहुत बड़ा रोड़ा। लीड के मामले में बलौदा बाजार उनका बहुत बड़ा रोड़ा है। लीड के मामलों में बहुत बड़ा रोड़ा आरंग है, बहुत बड़ा रोड़ा आपका अभनपुर है और धरसीवा है, मान के चले। लेकिन सबसे बड़ा रोड़ा मेरा आकलन विश्लेषण बोलता है भाटापारा विधानसभा है। मोदी की सभा के बाद भी जब आप बराबर रहे तो इसका आकलन विश्लेषण सबको करना चाहिए। अब आप ही देखिएगा रिजल्ट का, मैं भी इंतजार करूंगा, फिर मैं बताऊंगा कि क्या स्थिति है। यहाँ पे लीड की लड़ाई है। विकास उपाध्याय जी को मैं जरूर शुभकामनाएं दूंगा, भाई आप संघर्ष करते रहिए, आप युवा नेता हैं, हो सकता है भविष्य आपका अच्छा हो, लेकिन ये लोकसभा माफ करना आप नहीं जीतेंगे, इसको भी मैं स्पष्ट बता देता हूं। यह आकलन विश्लेषण आपको कैसा लगा आप जरूर कमेंट्स करके बताइए और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय माँ भारती।